हेलो एवरीवन, मैं हूं अमित। आज के इस वीडियो में क्लास टेन के फिजिक्स चैप्टर के ऊर्जा के स्रोत टॉप टेन एमसीक्यू आपके बीच प्रस्तुत किया गया है, जो देखिए आपके स्क्रीन पर स्क्रीन पर फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन लिखा है कि भारत में ऊर्जा की आवश्यकता की पूर्ति के लिए विभिन्न स्रोतों का उपयोग किया जाता है। उपभोग के आधार पर इन स्रोतों का घटते क्रम में सही चुनिए। तो कहता है कि इसको उपयोग के आधार पर घटते क्रम में चुनना है। तो चलते हैं हम लोग फर्स्ट ऑप्शन की ओर। फर्स्ट ऑप्शन है कोयला, उसके बाद जल, उसके बाद पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस और नाभिकीय। फिर सेकंड ऑप्शन देखते हैं, कोयला, पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस, जल, नाभिकीय। फिर सेकंड ऑप्शन है, ये तो होगा नहीं। फिर आगे कहते हैं कोयला, पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस, नाभिक, जल, ये भी होगा नहीं। फिर नेक्स्ट ऑप्शन देखते हैं डी। डी में कहते हैं कोयला, उसके बाद नाभिकीय जल, नहीं, ये भी नहीं होगा, पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस। तो आप, आपको जो है इस तीनों में से कोई नहीं होगा। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा कोयला, उसके बाद कोयला, उसके बाद जल, पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस और नाभिकीय। ये जो है आपका राइट आंसर है। तो क्वेश्चन क्या कहता है, फिर एक बार देखता है, भारत में ऊर्जा की जो आवश्यकता की जो पूर्ति है वो किन किन स्रोत से हो रहा है। तो सबसे ज़्यादा किससे हो रहा है, तो कोयला से हो रहा है, उसके बाद जल से हो रहा है, उसके बाद पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस, और उससे कम होता है नाभिक से। तो आप बिल्कुल समझ चुके होंगे। अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि सेकेंड नंबर, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए कि फर्स्ट में दिया है कि जल विद्युत संयंत्र में जल की स्थिति ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित किया जाता है। उसके बाद है हाँ किया जाता है, जल विद्युत संयंत्र में जल की स्थिति ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदला जाता है। तो थोड़ा हम समझते हैं कि विद्युत ऊर्जा में कैसे चेंज होता है। और कहता है जल विद्युत ऊर्जा, जल जो है एक विद्युत ऊर्जा का नवीकरणीय ऊर्जा है, स्रोत है। एक ऑब्जेक्टिव यहाँ से भी आपको हो गया। जल विद्युत उत्पन्न करने के लिए नदियों के बहाव को रोककर बड़े कृत्रिम जल का झीलों का निर्माण किया जाता है और ऊंचे ऊंचे बांध बनाए जाते हैं। यहाँ स्थापित जल विद्युत संयंत्र पर उसको गिराते हैं। जल की स्थिति ऊर्जा को किसमें कन्वर्ट कर देता है, विद्युत ऊर्जा में चेंज कर देता है।
समझ, फर्स्ट कथन समझ गए हैं। अब सेकेंड कथन कहता है कि बांधों के निर्माण में से, बांधों के निर्माण से ग्रीन हाउस गैस उत्पन्न, उपरोक्त में से कथन कौन सा है? तो बांधों के निर्माण से ग्रीन हाउस गैस उत्पन्न होता है। हाँ, बाँध के, बांधों के निर्माण से ग्रीन हाउस गैस उत्पन्न होता है। तो कैसे? जब बाँध जो है जल में डूब जाता है, डूबने के बाद क्या होता है, बड़े-बड़े पारिस्थितिक तंत्र नष्ट हो जाते हैं, पेड़ पौधे सब, क्योंकि बाँध के आसपास क्या होते हैं, बड़ी मात्रा में पेड़ पौधे होते हैं, वनस्पति होते हैं, ये सारे क्या होते हैं, डूब जाते हैं। और डूबने के बाद क्या होता है, सड़ने लगते हैं, गलने लगते हैं। सड़ने गलने के बाद क्या होता है, विशाल मात्रा में मीथेन गैस उत्पन्न करता है। ठीक है, तो जो कि ग्रीन हाउस गैस है। तो आपका इसका दोनों कथन जो है बिल्कुल सही है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, अब हम आगे नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए कि जिन ईंधनों का उत्पादन पादप एवं जंतुओं से होता है उन्हें जैव मात्रा कहते हैं। जिन ईंधनों का उत्पादन पादप एवं, पादप समझते हैं, और जंतु से होता है उन्हें जैव मात्रक कहते हैं। हाँ, जैव मात्रक कहते हैं तो सही है, फर्स्ट कथन सही है। सेकंड है पादप तथा वहित मल, जो मल जो बहता है गंदगी, वो जब ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में, जैसे वाहित मल क्या है, जैसे गाय का उबला हो गया, गोबर हो गया, उसे लोग गोबर गैस बनाते हैं, बायोगैस। लोग पुराने ज़माने में गोबर को जो है गोईठे के रूप में भी यूज करते थे, अभी भी होता है। अनुपस्थित में अपघटित होते हैं तो बायोगैस जैव गैस निकलती है। हाँ निकलती है, राइट है, बायोगैस निकलती है। थर्ड क्वेश्चन कहता है कि जैव गैस में सर्वाधिक मात्रा में मीथेन गैस होती है। तो जैव गैस में जो है अभी भी बताएं सबसे ज़्यादा क्या होता है, मीथेन गैस, जो 75% पाया जाता है। ठीक है, मीथेन गैस और गैस होते हैं लेकिन जैव जो मीथेन गैस है वो 75% होता है। अब इसका राइट आंसर हो जाएगा केवल कौन सा, तो ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि तीनों कथन सत्य है। अब हम नेक्स्ट देखते हैं फोर्थ नंबर। फोर्थ नंबर कहता है किन तत्वों की उपस्थिति के कारण जैव गैस बायोगैस संयंत्र से निकलने वाली स्लरी एक उत्तम खाद के रूप में उपयोग किया जाता है। तो ऑप्शन यहाँ देखते हैं, ऑप्शन चारों दिया हुआ है। फर्स्ट ऑप्शन दिया है पोटास तथा फास्फोरस, सेकंड है नाइट्रोजन तथा फास्फोरस, केवल पोटास, केवल नाइट्रोजन। तो आपका पोटास तथा फास्फोरस नहीं होगा, केवल पोटास भी नहीं होगा, केवल नाइट्रोजन भी नहीं होगा। तो राइट आंसर आपका हो जाएगा बी, जिसका नाम है नाइट्रोजन तथा फास्फोरस। ठीक है, अब हम नेक्स्ट चलते हैं फाइव नंबर की ओर। निम्नलिखित में से किस देश को पवनों का देश कहा जाता है? ठीक है, तो इसका देखते हैं ऑप्शन क्या है। ऑप्शन में फर्स्ट ऑप्शन में दिया है नॉर्वे, कनाडा, जापान, डेनमार्क। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डेनमार्क। ठीक है, तो डेनमार्क में जो है सबसे ज़्यादा पवन से विद्युत की उत्पाद होती है, जो 25% अपना योगदान रखता है। और कुछ नए के लिए हम बता रहे हैं, भारत जो है पवन ऊर्जा के क्षेत्र में जो है विश्व में पांचवा स्थान पर है। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं सिक्स नंबर का। निम्नलिखित में से कौन सा तत्व सोलर सेल का उपयोग किया जाता है? अब सोलर सेल में कौन सा तत्व उपयोग होता है? तो इसमें लिखा है सिलिकॉन, एस्ट्रेट, सीरियम, वेनेडियम। तो इस आपको भी पता होगा, नहीं पता है तो जान लीजिए, सोलर सेल में जो है सबसे ज़्यादा सिलिकॉन का उपयोग होता है। तो राइट आंसर आपका वन हो गया। ठीक है, जो ऑप्शन नंबर ए में दिखा लिखा हुआ है केवल एक। अब नेक्स्ट है सागरीय तापीय ऊर्जा रूपांतरित रूपांतरण विद्युत संयंत्र यानी ocean thermal energy conversion plant OTEC विद्युत संयंत्र द्वारा सागरीय ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तन किया जाता है। तो किया जाता है, तो देखते हैं कौन कौन ऑप्शन सही है। तो फर्स्ट में लिखा है, ए में लिखा है कि महासागर के पृष्ठ पर जल का ताप दो किलोमीटर की गहराई पर जल के ताप से 20 डिग्री सेल्सियस का अंतर होता है। बी में है सागरीय तट पर संकरी घाटियों हो जाए जहां बांध बनाया जा सके। सी में है उथले और चौड़े सागरीय तट जहां पर नदी के द्वारा डेल्टा का निर्माण किया जाता है। उपरोक्त में सभी। तो इसका जो है राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, महासागरीय पृष्ठ पर जल का ताप तथा दो किलोमीटर की गहराई में जल के ताप 20 डिग्री सेल्सियस का अंतर होता है। तो ए नंबर कथन सही दिया है। अब हम देखते हैं इसका ऑप्शन में, तो ऑप्शन नहीं है, यही आपका राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। अब यहाँ कथन दिया गया है दो ठो और इस पर विचार करना है। लिखा है नाभिकीय विखंडन की अभिक्रिया में भारी परमाणु के नाभिक के हल्के में नाभिकों में तोड़ दिया जाता है। तो सही लिखा है, नाभिकीय जब विखंडन होता है, जब इसका अभिक्रिया कराया जाता है तो जो दो भारी परमाणु होते हैं उसको क्या किया जाता है, एक विखंडन जब भारी जो नाभिक के हल्के नाभिक में तोड़ा, उसको नाभिक जो परमाणु नाभिक होता है उसको हल्के नाभिक में तोड़ दिया जाता है। तोड़ने के बाद क्या होता है, ये नाभिकीय विखंडन जब होता है तो विखंडन के अभिक्रिया के दौरान ढेर सारे रूप में ऊर्जा मुक्त करता है और यही ऊर्जा को भाप इंजन, भाप में कन्वर्ट करके विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट किया जाता है। तो आपका जो कथन एक और दो दोनों सुमेलित है, सही है, दोनों सत्य है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका सी, वन और टू। ठीक है, अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नाभिकीय संलयन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। अब नाभिक जो संलयन होता है उस कथन दिया गया और विचार करना, तो किस स्थिति में, तो कहता है नाभिकीय संलयन अभिक्रिया के दौरान दो हल्के नाभिक को जोड़कर, मतलब दो हल्के नाभिक को जोड़कर एक बड़े नाभिक बनाया जाता है। तो हाँ, एक बड़े नाभिक बनाया जाता है। तो जैसा कि मैंने पिछले क्वेश्चन में बताया कि बड़े नाभिक को तोड़कर दो छोटे नाभिक में कन्वर्ट करके बिजली तैयार किया जाता है, तो उसी तरह दो हल्के नाभिक को जोड़कर बड़े नाभिक का भी निर्माण किया जाता है। अब उसके बाद है, लिखा है कि नाभिक संलयन में समानता हाइड्रोजन अथवा हाइड्रोजन समस्थानिकों से हीलियम उत्पन्न करती है। तो नाभिकीय संलयन जब होता है तो हाइड्रोजन और हीलियम दो समस्थानिक का निर्माण होता है। और फिर तीसरा दिया हुआ है, नाभिकीय संलयन अभिक्रिया सूर्य ताप अन्य तारक के विशाल ऊर्जा का स्रोत है। तो नाभिकीय संलयन जो है, सही, जब अभिक्रिया होती है तो जो सूर्य की टेम्परेचर है वो उस तरह उतना विशाल ऊर्जा का उत्पन्न करती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि तीनों कथन जो है अपने आप में पावरफुल है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C one two three. ठीक है, अब हम नेक्स्ट टॉप टेन का क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन देखते हैं। जैसा कि मैंने बताया आज टेन क्वेश्चन का मैं बताऊंगा। टेन में लिखा है हाइड्रोजन बम निम्नलिखित में से किस सिद्धांत पर काम करता है। जो हाइड्रोजन बम है वो किस आधार पर काम करता है। हम लोग सिर्फ नाम सुने हाइड्रोजन बम, हाइड्रोजन बम, तो चलते हैं इस पर भी देखते हैं। कहता है फर्स्ट लिखा है कि नियंत्रित संलयन अभिक्रिया, अनियंत्रित संलयन अभिक्रिया, नियंत्रण विखंडन अभिक्रिया, अनियंत्रित विखंडन अभिक्रिया। तो जो आपका नाभिकीय संलयन है वो अनियंत्रित संलयन अभिक्रिया पर कार्य करती है। अब थोड़ा सा यहाँ पर समझते हैं कि हाइड्रोजन बम के क्रोड में क्या होता है, यूरेनियम और प्लूटोनियम होता है। और जब ये नीचे गिराया जाता है तो संलयित होता है और उसके बाद ये अनियंत्रित अभिक्रिया करके और इसका जो भेदन, जो इसका जो स्पीड होता है 1.7, इसका जो टेम्परेचर होता है 1.107 के माइक्रो सेकेंड के बराबर होता है। तो बहुत ही भेदन क्षमता इसकी बहुत हार्ड होती है और टेम्परेचर ज़्यादा होते हैं। तो छात्रों, कैसा लगा यह वीडियो? क्या आपको वीडियो अच्छा लगा हो? अच्छा लगा तो अपने दोस्त फ्रेंड्स के बीच इसको जाई शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। जो बच्चे कमज़ोर हैं उनको यदि ये वीडियो आप शेयर कर देते हैं, अपने व्हाट्सएप लिंक पे जाइए और शेयर कर दीजिए, और जब कर देते हैं तो वो भी देखेंगे और देखने के बाद उन्हें अच्छा लगेगा तो आपको भी धन्यवाद कहेगा। और जो आपको डाउट हो या आप को कोई सवाल है तो आप मेरे कमेंट बॉक्स में लिखिए ताकि हम आपके सवाल का जवाब दे सकें, ताकि हमारा कनेक्टिविटी आप तक जुड़ा रहे। और लाइक करना मत भूलिए, ताकि लाइक करेंगे तो मेरा मोटिवेशन बना रहेगा और मैं आपके बीच हर रोज़ डेली रेगुलर ऑब्जेक्टिव आपको class 10 के लिए पूरी तैयारी, आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, इसी चैनल पर ऑल सब्जेक्ट की तैयारी हो जाएगी।